मेरो आत्मियत आज दिन चरिया घटनाक्रम को नौ अध्याय मछूं खानाको दुस्रो भागमा आठों चर्चमा खानाको बारेमा ठोस खानाको बारेमा चर्चाथिव आज ठोस साथ साथाई अब हावा पानी या सुरेगो प्रकास लाई पनी आहर कुरूपना समयद्ने चोग। अब हामिले ठोस आहार लाई जानी सक्याउं अब ठोस संग संगै तरल आहार पानी लाई जोडाउं पानी लाई ठोस आहार संग संगै जोडीन च या पानी खान्दा अरो अन्न खान्दा फल आहार खान्दा यो पानी को संबंध ठेक संग जाननू परने हुँँच। आमी अन्न खान्चों ठोस आहार खान्चों फेरी तो ठोस मा पनी अधीत बाग पानी को नहीं रहांच। आमी पानी माने पानी को साथ साथे आगो मा आले रखान्चों। आगो को पाक मा इहां पानी पनी उतिकी महत्य पुण रहांचा एस अर्थाले एस पाक लाई थोरे भाय पनी बचाउंच। अतहा पानी को महत्यों को चर्चा भई सकेको छ। अब हिया ठोस आहार संग पानी को संबंध इस पारे मा ठीक संग जाननों परने छ। हमीले चाक खाना अन आहार लेंचाउं एसमा पानी को साथ साथे को संबंध ताही ठीक संग जाने उपने अमरे ठोस आहार जुन पाचन समाय बटी छा रभ पाचन अनुकूलताचा यो स्वई रठीक संग रहना सक्चा रई यो स्वास्टिको लागी धेरे महत्तुपन अचाउं आमी फ़लाहार खान छाउं तो फ़ल मा पानी नहीं अधिक मात्र मा रहेकों होन छा एसमा पानी जोड़ना आउस्चिक छाई नहीं अन्नाहार मा आमीले पानी को मात्र लाई यही फ़लाहार जत्तिकल मात्र मा उपयोग्वर्न सकें उफन्ने अत्तेंत उपयोगी हुन्छ जुन फ़लाहार फ़ल मा पानी को सम्बंद जस्तो छ रा अन्नामा तो धेरे कम छ अब अन्नालाई पनी फ़ल मा भय को पानी को मात्र को आधार मा आमीले अन्नालाई विजाए रा उपयोग्वर्न सकें उफने वा अन्नाको नसुक्दा सम्मा को सुक्णु रा अन्नाको पाक को करिब करिब समाप्ती अन्ना जब बोट मा पाक को करिब करिब समाप्ती रा सुक्णु भंद अगाडी इसमें जुन पानी को मात्र हुन्च जशरी सुख्या अन्य ले हमिले विजाउंदा यो मात्रा बंदा छो एसलाइट ठीक संग जानों विजाए रहा खाये को अन्य विजाए को अन्य तेस फाल माभय को पानी को मात्रा यो यही आधाले तोय गरो अब चपाउंदा को रियाल को जुन अधिकता छो एसले फरक पार दाईना अब इस फंदा धेरई ठोस र अरल पानी र अन्य को संतुलन भाय न पने यू स्वास्ते को लागे हाने कार भुन्छ यो तो भायो अन्य र पानी को एक साथ साथ को आंकलन अब फेरी पानी र अन्य को चुट्टा चुट्टे संबंधलाई जान्य पाने होंछ यो अज़ा महत्त पुनाँछ अमिले अन्य छुट्टे खान चुट्टों फेरी पानी पनी छुट्टे पिनुछ अधा यो संबंधलाई जान्य ज़ाने महत्त पुनाँछ अब छाक आहार अन्य आहार यो आहार खानो भंधा पहिला तथुट्टे पानी मात्र इसको समय जुन खाने को समय भंधा एक घंटा अगाडी आदा घंटा अगाडी कम से कम 15-20 मिनिट को फारक तब पानो नहीं पाने हुँच एतीश भाय भने आमी धेरे हास समय रोग बाट बास न सक्छू रोग धेरे अनुकुल्ता को हद मार हन्चूं अनि खांदा खांदाई फेरी ठोस र पानी ठोस अन्न र पानी को उपयोग मा पनी उतिकेई ख्याल गणुपने हुँच्छ यहां ठोस अन्न खाई रहेका चांँ तोसमा आमरो मोह को कारे चा एसमा जुन रियाल को सम्मंध हुँच्छ अज अन्न मा ठोसमा पनी सुखा मा पनी हमेडे भिजायर पानी को जुन संतुलन चा यो भाय पसी तियो पानी को मात्रा पून रुपले रहांच्छ अर एसमा थुट्टे पानी को आव सेक्त पर्द हैने अता भात्य या अरु चाक जिये सुखे खाऊ एसमा पानी को थुट्टे उपयोग नगर पानी को को खांदा हैरी पानी पिऊने बानी हुँँच पाने छुट्टे पिवने बाने यो नगरों, यो भयानक हुँँज़, रोको कारण मद्धे सभै भन्दा, भयानक डरलावितो मानिसले गर्येको भूल भनेको, यही पानीरा आहारको ठीक संग, उपयोग नगर्नो नहीं हो, अब खाना को साथ साथे चुट्टे पानी पनी पिवनो भयना, अनि खाना खाई सके पची पनी लगत्ते कम से कम 15-20 मिनिट को भरक, आदा घंटा, एक घंटा सम्मक, अज़ उपयूब्त रहांच, यो समाहिलाई ठीक संग ध्यान यो ठोसखाना को आहार को समाहावदी शंग हो स्यार बन्यकानी चाहा इती गर्यवने, मानिस धेरेहाच सम्म रोग बाट बत्न सक्छ जुण आजको रोगी मानिस उसको लागे यो पत्यन्त महत्त पंण कुरा जब हमें आहार खांचां तो पाचन को लागे उसको कारे शुरू भाई हाल चा कारे थालने भाई हाल चा यो भित्र को तापमान रब भाहिर को चुन तापमान चा इसमा असंतुलन रहन चा पानी तो एसे पनी हामिले खाना को जुन पाक र पानी को जुन अलगे खांचां यो हामि मन्ता तो पानी खांदेहिनों ए सर्थम्बाम पनी धेरे हानी गर चा भित्र को र बाहिर को तापमान को संतुलन रहन देहिना आहार मा तो हामिले पाक आगुमा आहार लिये रखांचां येचले थरे संतुलन रहत चा फिरी पानी को ताप ठिक भायना भने येचले हाने गर च यो पनी जान्न पने कुड़ा रो पानी लाई मन्ता तो पानी मा येथी जोड़ दिये को यो बिहानी को पानी रो आहर संगे या आहर को साथ साथे को पानी को ताप मान रो पानी को मात्रा इसलाई जाने पचे अब हावा हावा पनी एक अहार हो अक्सिजन द्वार हमें उपहयोग मल्यां उच्छों एसलाई जो अक्सिजन को मात्रामा हम रो खाना को मात्रा तो ये गरना सक्छों अक्सिजन को मात्रामली धेरे खायोँ पनी अरो आहर कोम हान्छों यो हावा को आहार पनायाम को पाठमा थुट्टी चर्चा बाएको छो इहां हावा अक्सिजन रो अक्सिजन को मात्रा अधिक भायव पनी एसले अरो आहार लाइक कोम गरना सक्छों यो और गहो सुरे को प्रकास यो पहीरे द्वारा है मिलें छाऊं रो यो पनी उतिकी महत्तो पनाच्छों इसको आहार को लागी सबे मंदा ठूलो बाधा बनेको हैमिली लगाउने कपड़ा हो रो बायु मंदाल को पनी ख्याल गणो पने चा मानिस बायु मंदाल मा धेरै हिंक सात्मक रुपमा अगाडी गई सकेको चाथ बायु मंदाल को स्वास्थे लाइव ध्यान मा राहते है सुरे को प्रकास को आहार यो बाहिरी छाला द्वारा रो बाहिर द्वारा लीने आहार द्वारा हमें लेंछाँ एसलाइपाने ध्यान द्यान द्याँ सुरे को प्रकास को आहार बिहाना को समय रा बेल्युका को समय मा उपयुक्त मानिंछा त्यों संतुलन को हदले अतो है एस समय मा इस सरीर मा कपड़ा को बंदेज नभाई कनली एको आहार चुन छाला मा इसको आहार को महत्यों लेपन जानौंग् इतीन आहार थप आज पाए पानी हावार शुरे को प्रकास इतीन आहार लाई ठोस आहार संग जोडे रही देखनू पने छा इसको मात्रा इसको संतुलन इसको उपयोग इसलाइट ठीक संगत जाने पची नहीं हमी सुस्त रहना सक्चूं राऊर को अंतीम हो भावनात्मक आहार भावनात्मक आहार जो मानव को लागी मात्र हो मानवली बाहीर देखे रहने भावनात्मक सक्तिले आहार उपयोग गरने बहुदिक रुपाट देखे रहने इच्छा को बल्ले बाहीर आहार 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 देखे रहने भावनात्मक रुपले आपनों सारीरिक अबस्थलाई शुद्रीड आहार उसको लागी अनुगोल गरनों सक्कें उपाने सारीरिक रुपमा जुन सक्ति हामी खर्च गर्छाँ एचलाई हामी रोकन सक्छाँ जुन भावनात्मक आहार को संभन्ध छ यो बाहीरी प्रकित्ति को सामित्तेता संगे इस आहार को उपयोग छ इसलाई पनी जोर न सक्यों भनी अरियाली को फाल को फूल को आनन्द परकित्तिली दिने फूल को संदर्य को भोग यो संदर्य भोग दाने हामी ले आहार को मात्रा में मिल्लाच अतहा भाईरी शुरूब को फल फूल अरियाली अन्य बाली सवय को भावनात्मक आहार भावनात्मक इस्थिति तियो संबंध इसको उचाई को चेतना जागरित गर्दे भावनात्मक आहार लाइक ठीक संग उपवयोग मल्यायो भने मात्रा हामी ले आहार को पोणत बोध गार्ने छों पोणत ज्यान गार्ने छों पोण रूपय उपवयोगार्ने छों इसको विज्ञान इसको बोध इसको ज्यान हामढ़ी ठीक संगर जान्एच्ऊं जिबनर जगत शंग जुन आहार को उपवयोग छो इस लाइट ठीक संगर जान्एच्ऊं 小 आजाई Tyan और महर्दो पोण चार आहारे को बारेमन चर्चा गर्ऊं हार को संबन्दमा माझे छुट्टे बिदले चर्चाहरू गरे कुछु यहां इती नहीं